तो क्लास अब हम सीखेंगे हमारे फोर्थ सब टॉपिक के बारे में, जिसका नाम है कॉम्प्लेक्स Permanent Tissues। अगर हम प्लांट के इंटरनल स्ट्रक्चर को देखें तो यहाँ पर हम स्टडी करेंगे कॉम्प्लेक्स Permanent Tissues के बारे में। सबसे पहले हम देख रहे हैं जो आउटर मोस्ट लेयर है उसे हम बोलते हैं एपिडर्मिस। एपिडर्मिस के जो अंदर वाला एरिया आपको दिख रहा है इसे हम बोलते हैं कॉर्टेक्स रीजन या कॉर्टेक्स। उसके बाद एक रिंग लाइक स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है, इसे हमने बोला कैम्बियम। और उसके अंदर ये जो ग्रीन कलर का स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है इसे जब हम यहाँ पर जूम करके देखते हैं तो यहाँ पर हमें मिलता है वैस्कुलर टिश्यू, जिसमें आते हैं जाइलम और आता है फ्लोएम। तो अगर हम बात करें कॉम्प्लेक्स टिश्यूज़ के टाइप्स के बारे में तो एक तरफ हम बात करते हैं जाइलम की, और जैसा कि आप यहाँ पर इमेज में देख पा रहे हैं यहाँ पर दिखाया गया है जाइलम। दूसरी तरफ हम बात करते हैं फ्लोएम की, जैसा कि आप यहाँ इस इमेज में देख पा रहे हैं यहाँ पर फ्लोएम कॉम्प्लेक्स टिश्यू भी दिखाया गया है, और इन दोनों को मिला के हम बोलते हैं वैस्कुलर टिश्यू या वैस्कुलर बंडल। अगर हम बात करें सबसे पहले जाइलम के बारे में तो जैसा कि आप इस इमेज में देख पा रहे हैं कि जो वाटर है वो नीचे रूट से ऊपर प्लांट पार्ट्स में जा रहा है, यानी जो रूट्स हैं वो वाटर को सॉइल से एब्जॉर्ब कर रही हैं और ऊपर प्लांट पार्ट्स में भेज रही हैं। तो ये अल्टीमेटली फंक्शन परफॉर्म करने में कौन मदद करता है? ये मदद करता है जाइलम। यानी जाइलम का एक इंपॉर्टेंट फंक्शन ये होता है कि ये transports water and minerals from roots to the stem and leaves. तो जो वाटर का मूवमेंट है रूट से लेके ऊपर aerial parts of the plant तक, यानी स्टेम और लीफ तक, वो फंक्शन परफॉर्म करता है जाइलम। अगर हम जाइलम का स्ट्रक्चर देखें कि जाइलम किस तरीके से कॉम्प्लेक्स Permanent Tissue है, तो वो यहाँ पर अलग-अलग तरीके की सेल से मिलके बना होता है। सबसे पहले आप देख पा रहे हैं ग्राउंड टिश्यू सेल जो आपको साइड में यहाँ पर दिख रही है। उसके बाद हम बात करते हैं ट्रेकीड्स की। उसके बाद यहाँ पर जो होल्स आपको ट्रेकीड में दिख रहे हैं इन्हें हम बोलते हैं पिथ। और उसके बाद यहाँ पर हम बात कर रहे हैं वेसल एलिमेंट्स की। और एट लास्ट यहाँ पे दिखाया गया है आपको ग्राउंड टिश्यू सेल का न्यूक्लियस। तो ये सारे अलग-अलग एलिमेंट्स हैं जिनसे मिलके ये कॉम्प्लेक्स Permanent Tissue तैयार होता है। अगर हम जाइलम के एलिमेंट्स को अच्छे से इंडिविजुअली स्ट्रक्चर की फॉर्म में देखें तो सबसे पहले हम यहाँ पर बात करते हैं ट्रेकीड की। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं इलोंगेटेड सेल आपको दिख रही है जिसमें यहाँ पर पिथ प्रेजेंट है। ट्रेकीड के बाद हम बात करते हैं जाइलम वेसल की, जो कि ऐसा सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर है और ये अल्टीमेटली ऐसे बीच में से कनेक्टेड है। उसके बाद हम बात करते हैं जाइलम पैरेन्काइमा की, जो कि लिविंग सेल होता है। और एट लास्ट हम बात करते हैं जाइलम फाइबर की।
तो ये सारे चारों एलिमेंट्स मिलके जाइलम को एक कॉम्प्लेक्स Permanent Tissues की फॉर्म में रेडी करते हैं। अगर हम इंडिविजुअली देखें इन सभी को तो सबसे पहले हम यहाँ पर देख रहे हैं ट्रेकीड की इमेज। जैसा कि हमने अभी सीखा है कि जो ट्रेकीड की सेल होती है वो इलोंगेटेड होती है और ट्यूब लाइक होती है। दूसरा हम बोल रहे हैं कि जो सेल्स हैं उनकी थिक लिग्निफाइड वॉल होती है और जो एंड्स होते हैं वो ऐसे टेपर्ड यानी थोड़े से नुकीले होते हैं। और ये लिग्निफाइड सेल्स इसलिए हैं क्योंकि इनके अंदर एक मटेरियल डिपॉजिटेड है जिसे हम बोलते हैं लिग्निन, जो इन्हें डेड नेचर प्रोवाइड करता है। इसके साथ हम बोल रहे हैं कि जो सेल्स हैं ट्रेकीड की वो डेड हैं। अगर हम बात करें जाइलम वेसल्स के बारे में, जैसा कि अभी हमने इस इमेज में देखा था, long cylindrical tube like structure है। दूसरा हम बोल रहे हैं इनकी वॉल्स भी लिग्निफाइड है और एक लार्ज सेंट्रल कैविटी होती है। जैसा कि आप यहाँ पर इस इमेज में देख पा रहे हैं, यहाँ पर लार्ज सेंट्रल कैविटी है ताकि वाटर आसानी से ऊपर तक पहुँच जाए। और तीसरा हम बोल रहे हैं कि जो वेसल मेंबर्स हैं these are interconnected through perforation in their common walls. यानी जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे परफोरेशंस हैं, तो ये एक वेसल मेंबर दूसरे से कनेक्टेड होते हैं, इंटरकनेक्टेड होते हैं through perforation in their common wall. इसके बाद हम बात कर रहे हैं जाइलम पैरेन्काइमा की, जिसमें हम बोल रहे हैं कि जो सेल्स हैं वो लिविंग है और इनकी जो वॉल है सेल वॉल वो थिन है। दूसरा हम बोल रहे हैं कि जो सेल वॉल है वो एक स्पेसिफिक मटेरियल की बनी है जिसे हम बोल रहे हैं cellulose, and they store food material. क्योंकि ये लिविंग नेचर की है तो ये फूड मटेरियल स्टोर करने में मदद करती है। इसके बाद हम बात कर रहे हैं जाइलम फाइबर की। तो जैसा कि हमने इस इमेज में भी देखा था जाइलम फाइबर को, जिसमें हम बोल रहे हैं इनकी भी वॉल्स बहुत ज़्यादा थिक है, यानी हाईली थिकेंड वॉल्स है। और दूसरा इनके पास जो ल्यूमेन है वो इनविजिबल है, यानी they have invisible central lumens. इसके बाद अगर हम बात करें प्राइमरी जाइलम की, तो जो प्राइमरी जाइलम है उसमें हम दो टाइप्स के जाइलम की बात करते हैं, प्रोटोजाइलम एंड मेटाजाइलम। अगर हम प्रोटोजाइलम की बात करें तो सबसे पहले बनने वाला जो जाइलम है उसे हम बोलते हैं प्रोटोजाइलम, और प्रोटोजाइलम से फिर डेवलप होने वाला जो जाइलम है उसे हम बोलते हैं मेटाजाइलम। तो अगर हम बोले सबसे पहले first form part of xylem in vascular bundle is protoxylem, और फाइनली प्रोटोजाइलम से फिर जो जाइलम तैयार हुआ उसे हमने बोला मेटाजाइलम। और इसी के बेसिस पे अगर हम बात करें कि जो प्राइमरी जाइलम है उसका डेवलपमेंट कैसा है, तो यहाँ पर हम दो कंडीशन देखेंगे। सबसे पहली कंडीशन है एक्सार्क कंडीशन।
एक्सार्क कंडीशन में हम बोलते हैं कि जो मेटाजाइलम होता है वो अंदर की तरफ डेवलप होता है, यानी पिथ के पास में, और जो प्रोटोजाइलम है वो बाहर की तरफ मिलता है। दूसरी कंडीशन को हम बोलते हैं एंडार्क कंडीशन, जो इसकी जस्ट ऑपोजिट होती है, जिसमें जो प्रोटोजाइलम है वो अंदर की तरफ है, यानी पिथ की तरफ होता है, और जो मेटाजाइलम है वो बाहर की तरफ होता है, यानी एपिडर्मिस वाली साइड की तरफ। अगर हम इन दोनों के डिफरेंस को अच्छे से स्टडी करें तो एक्सार्क में हमने बोला protoxylem is towards the outer side. तो जैसा कि हमने यहाँ पर अभी देखा भी था कि जो एक्सार्क कंडीशन है उसमें प्रोटोजाइलम बाहर की तरफ है, और जो एंडार्क कंडीशन है उसमें हम बोल रहे हैं कि जो प्रोटोजाइलम है वो अंदर की तरफ है, सेंटर यानी पिथ की तरफ है। दूसरा हमने डिफरेंस ये देखा कि जो एक्सार्क कंडीशन है वो हमें मिलती है रूट्स के अंदर, और जो एंडार्क कंडीशन है वो हमें मिलती है स्टेम्स के अंदर। इसके बाद हम स्टडी करेंगे हमारा दूसरा कॉम्प्लेक्स Permanent Tissues जिसे हम बोलते हैं फ्लोएम। अगर हम बात करें फ्लोएम के बारे में तो ये एक इंपॉर्टेंट फंक्शन परफॉर्म करता है, और वो फंक्शन है transport of sugar and proteins from leaves to rest of the plant. तो जो फूड सिंथेसाइज हो रहा है फोटोसिंथेसिस की मदद से, वो लीव्स से दूसरे प्लांट पार्ट्स में जाता है फ्लोएम कॉम्प्लेक्स Permanent Tissues की मदद से। तो अगर अब हम बात करें फ्लोएम एलिमेंट्स के बारे में तो यहाँ पर आपको दिखाया गया है phloem as a complex Permanent Tissue. अगर हम इसके अलग-अलग एलिमेंट्स को स्टडी करें तो सबसे पहले आपको दिखाया गया है सीव ट्यूब। अगर इस सीव ट्यूब को हम जूम करके अच्छे से देखें तो जो आपको ये मरून कलर की सेल्स दिख रही हैं, ये मरून कलर का जो स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है ये है हमारी सीव ट्यूब। इसके बाद हम बात करेंगे इसमें होती हैं प्लेट्स जिन्हें हम बोलते हैं सीव प्लेट। तो जो सीव ट्यूब्स हैं वो आपस में कनेक्टेड हैं एक तरीके से सीव प्लेट्स के थ्रू। इसके बाद हम बात कर रहे हैं येलो कलर की सेल की जिसे हम बोलते हैं कंपेनियन सेल। अगर हम कंपेनियन सेल को जूम करके देखें तो जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं ये जो येलो कलर की सेल आपको दिख रही है जिसमें ये बीच में आपको न्यूक्लियस दिख रहा है, ये है हमारी कंपेनियन सेल। इसके बाद हम बात करेंगे थर्ड एलिमेंट की जिसे हम बोलते हैं फ्लोएम पैरेन्काइमा। याद कीजिए बच्चों, जैसे हमने जाइलम पैरेन्काइमा पढ़ा था उसी तरीके से यहाँ पर फ्लोएम में भी पैरेन्काइमा होता है। और उसके बाद यहाँ पर आपको इमेज दिखाई गई है किस तरीके से यहाँ पर फ्लोएम पैरेन्काइमा की सेल्स अटैच्ड है। और लास्ट में फिर हम बात करते हैं फ्लोएम फाइबर्स की। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं इस तरफ लॉन्ग थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स आपको दिख रहे हैं जो पूरे फ्लोएम एलिमेंट्स को सपोर्ट प्रोवाइड कर रहे हैं। ये है फ्लोएम फाइबर्स। तो इसके स्ट्रक्चर को अगर हम और अच्छे से देखें तो यहाँ पर आपको एक फ्लोएम फाइबर दिखाया गया है। बात करें प्राइमरी फ्लोएम के बारे में तो प्राइमरी फ्लोएम भी दो टाइप से मिलके बनता है। एक है हमारा प्रोटोफ्लोएम और दूसरा है हमारा मेटाफ्लोएम।
तो जैसा कि आप इस इमेज में देख पा रहे हैं, जो सबसे पहले फ्लोएम बनता है उसे हम बोलते हैं प्रोटोफ्लोएम, और उसी प्रोटोफ्लोएम से बनने वाला जो फ्लोएम है बाद में बनने वाला वो होता है मेटाफ्लोएम। और यहाँ पर आपको डिफरेंस के लिए जाइलम भी दिखाया गया है। तो जो येलो वाला रीजन है ये है हमारा जाइलम, ये ब्लू और ग्रीन शेड जो आपको दिख रहे हैं ये है फ्लोएम, जिसमें हम बात कर रहे हैं जो सबसे पहले फ्लोएम बन रहा है वो है प्रोटोफ्लोएम, और उसी से जो बाद में फ्लोएम तैयार हुआ है वो है हमारा मेटाफ्लोएम।